Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं G20 Sherpa के बारे में, ये क्या होता है और क्यों चर्चा में भी बना हुआ है। भारत की अध्यक्षता में हो रही G20 की बैठक में Sherpa एक बार फिर से चर्चा में आ गया है। सबसे पहले देखेंगे कि Sherpa होता क्या है। Sherpa एक समुदाय है जो नेपाल और तिब्बत की दुर्गम पहाड़ियों वाले इलाकों में रहते हैं। साल उन्नीस सौ उनचास से पहले तक तिब्बत के रास्ते ही एवरेस्ट पर चढ़ा जा सकता था। तिब्बत के रास्ते ही एवरेस्ट पर चढ़ा जा सकता था। ये इलाका शेरपाओं का था। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया भर में माउंटेनियर्स में एवरेस्ट फतेह करने की होड़ सी लग गई। 1949 में नेपाल ने बाहरी दुनिया के लिए भी अपने दरवाजे खोल दिए और 1950-51 में ब्रिटेन ने सरकारी तौर पर कई अभियान चलाए और नए रास्ते खोज निकाले। Sherpa एवरेस्ट ट्रैकिंग में लोगों की आज भी मदद करते हैं। अब आप देखेंगे कि G20 Sherpa कौन होते हैं। सभी सदस्य देशों के Sherpa G20 सम्मेलन के दौरान अपने अपने देश को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे एवरेस्ट पर चढ़ने वाले हिलेरी को एवरेस्ट पर चढ़ने में Sherpa ने मदद की थी, ठीक उसी तरह G20 के दौरान भी अपने देश के नेताओं की मदद Sherpa करते हैं। Sherpa अपने देश के नीतिगत फैसले से सभी सदस्य देशों को वाकिफ कराते हैं। Sherpa का पद किसी राजदूत के बराबर होता है। Sherpa की नियुक्ति सदस्य देशों की सरकार करती है। G20 का शिखर सम्मेलन हो या फिर इसके अन्य वर्किंग ग्रुप्स की बैठकें, इन सभी की प्लानिंग सदस्य देशों के Sherpa ही करते हैं। कार्यक्रम के दौरान देशी विदेशी मेहमानों के बीच कोऑर्डिनेशन से लेकर अपने देश के नीतिगत फैसले से सभी सदस्य देशों को वाकिफ कराने का काम भी इन्हीं का होता है। बड़े नेताओं के बीच होने वाली बैठकों से पहले उनके मुद्दे पर सभी सदस्य देशों के Sherpa आपस में बातचीत करते हैं। इसी स्तर पर सभी देशों के बीच सहमति और असहमति को सुलझा लिया जाता है ताकि बड़े नेताओं की बैठक में सिर्फ एजेंडे पर मोहर लगाने का काम हो पाए। अब हम बात करेंगे G20 के Sherpa शब्द के ओरिजिन के बारे में कि ये कहाँ से हुआ। G20 के लिए Sherpa शब्द नेपाली भाषा से लिया गया है। Sherpa तिब्बती भाषा के शब्द शर और पा प्रत्यय से मिलकर बनाया गया है, जिसका मतलब होता है पूरब के लोग। माना जाता है कि इन लोगों का मूल निवास तिब्बत था, जो कुछ सौ साल पहले नेपाल और दूसरे इलाकों में आकर बस गए। अगर G20 को पहाड़ की चोटी मान लें तो इस चोटी तक जाने में मदद करने वाले गाइड को Sherpa कहते हैं। G20 summit को अंजाम तक पहुंचाने के लिए हर सदस्य देश एक Sherpa अपॉइंट करता है। इस पद पर राजनयिक, राजनीतिक या प्रशासनिक अनुभव रखने वाले अधिकारी या कोई वरिष्ठ नेता को नियुक्त किया जा सकता है।
Sherpa की क्या भूमिका होती है, इस पर अगर बात करें तो G20 में इसके तीन प्रमुख ट्रैक काम करते हैं। उनमें से दो आधिकारिक है और एक अनौपचारिक है। पहला है Sherpa ट्रैक। G20 सम्मेलनों में इस तरह की बैठकों का नेतृत्व Sherpa करते हैं। Sherpa मुख्य रूप से सदस्य देशों के Sherpa के साथ राजनीतिक एवं अन्य मुद्दों पर बैठकें करते हैं। इन बैठकों में जो भी बातें होती हैं उनको लेकर अपने देश के नेताओं को ये अपडेट देते हैं। दूसरा है वित्त ट्रैक। इसका नेतृत्व वित्त मंत्री एवं आरबीआई गवर्नर स्तर के अधिकारी करते हैं। इस ट्रैक की जिम्मेदारी सदस्य देशों के वित्त मंत्रियों, केंद्रीय बैंक के गवर्नर्स के साथ बैठकें कर आगे की नीति तय करना, आर्थिक मुद्दों को सरल बनाने की कोशिश करना है, जिससे शिखर सम्मेलन के दौरान फैसलों को अंतिम रूप दिया जा सके। इसके साथ ही ऊर्जा, व्यापार और निवेश, विकास, रोजगार, पर्यटन, कृषि, डिजिटल अर्थव्यवस्था, स्वास्थ्य, शिक्षा, संस्कृति, पर्यावरण और भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों पर भी सदस्य देशों के Sherpa आपस में बात करते हैं। G20 शिखर सम्मेलन से पहले कितनी Sherpa बैठकें आयोजित हुई हैं? तो 9 और 10 सितंबर 2023 को होने वाली G20 शिखर सम्मेलन से पहले देश में Sherpa स्तर की चार बैठकें आयोजित हो चुकी हैं। G20 सदस्य देशों की Sherpa स्तर की पहली बैठक दिसंबर 2022 में उदयपुर में हुई थी। इसके बाद दूसरी बैठक इसी वर्ष मार्च में केरल के कुमारकोम में आयोजित की गई थी। तीसरी Sherpa बैठक 9 से 16 जुलाई तक कर्नाटक स्थित हम्पी के ऐतिहासिक खंडरों में हुई थी। वहीं 3 से 7 सितंबर तक हरियाणा के नूह में चौथी G20 की बैठक हुई थी। Sherpa की पहली औपचारिक बैठक में शेरपाओं के बीच ग्लोबल साउथ के महत्व का जिक्र किया गया था। इन बैठकों में स्वास्थ्य, शिक्षा, सतत विकास लक्ष्यों को लेकर भी सदस्य देशों के शेरपाओं के बीच बातचीत हुई। केरल में हुई Sherpa की दूसरी बैठक में डिजिटल अर्थव्यवस्था, स्वास्थ्य, शिक्षा, पर्यटन, संस्कृति, कृषि, व्यापार और निवेश, रोजगार और भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों पर बात की गई। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.